Hey guys welcome back to my channel waste material craft में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं बलून से Night lamp. आपको विश्वास नहीं हो रहा है ना बलून से Night lamp कैसे बनाएँगे? तो वीडियो अगर पूरा देखोगे तो अब तो पता चल ही जाएगा कि Night lamp बलून से कैसे बनने वाला है। वीडियो को आप पूरा देखोगे तब मुझे ये भी नहीं बोलना पड़ेगा कि वीडियो को लाइक कीजिए या शेयर कीजिए या सब्सक्राइब कीजिए, आप ज़रूर से अपने आप ही कर दीजिएगा क्योंकि वीडियो इतना अच्छा और इतना यूनिक होने वाला है। चलिए तो ज़्यादा ना बोलते हुए शुरू करते हैं Night lamp बनाना, वो भी बलून से। तो मैंने लिया है ये हार्ट शेप वाला बलून है, ये आप देख सकते हो, ये हार्ट शेप वाला बलून है। आप चाहो तो राउंड वाला भी ले सकते हो। तो चलिए देखते हैं बनाते कैसे ये।
तो Night lamp बनाने के लिए हमें चाहिए बलून। जैसे कि आपने वीडियो में देखा ही था, बलून से हम Night lamp बनाने वाले हैं। उसके बाद हमें और क्या चाहिए, हमें चाहिए एक बाउल, उसमें थोड़ी सी पानी, ग्लू, ब्रश और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ टिश्यू पेपर। तो बहुत सारा टिश्यू पेपर ले लेना है और मैंने एक छोटी सी कटोरी लिया है जो कि बलून का स्टैंड बनाने के लिए। उसके बाद एक एक टिश्यू पेपर लगाते जाना है। उसके बाद उसके ऊपर ब्रश और ग्लू जो हमने मिक्स करके रखे हैं मिक्सचर, उससे एक एक करके स्टिक करते जाना है। बिल्कुल इसी प्रोसेस से रिपीट करते जाना है, करते जाना है, करते जाना है, जब तक ले हमारा पूरा बलून टिश्यू पेपर और ग्लू से कवर ना हो जाए। इसी तरीके से पूरे बलून को हमें स्टिक करते जाना है। हर एक कोने में कम से कम पाँच लेयर तो आपको लगाना ही लगाना है। अगर आप उससे कम लेयर लगाओगे तो उससे क्या होगा, अपना जो बलून है वो जब हम बलून को हम फोड़ेंगे तो वो जो टिश्यू पेपर है वो छोटा सा ही हो जाएगा, पचक जाएगा जिसको कहते हैं। तो ये हमने पूरा देखिए रेडी कर लिया है। बीच बीच में मैंने कुछ पेपर के फ्लावर्स भी काट के लगाए हैं उसमें। जैसे कि आपने टिश्यू पेपर को स्टिक किया है, इसी तरीके से हमें पेपर भी जो फ्लावर है आप चाहो तो लगा सकते हो, आप चाहो तो स्किप कर सकते हो। इसी तरीके से पेपर को भी स्टिक कर देना, उसके ऊपर से टिश्यू पेपर लगा देना है। उसके बाद मैंने एक वेस्ट टेप का जो नीचे का जो ख़त्म हुआ हुआ रहता है उसे ले लेना है। उसके बाद उसको भी टिश्यू पेपर से बिल्कुल अच्छे तरीके से कवर कर देना है। उसके बाद उसको भी चारों तरफ से स्टिक कर देना है। उसके बाद सुखाने के बाद कुछ इस तरीके से ये दिखेगा। उसके बाद जो हमारा बलून है उसे अब हम कट कर लेंगे। तो मैं सीज़र की मदद से इसे कट कर ले रही हूँ। बिल्कुल देखिए इस तरीके से ये हमारा बलून कट गया है और हमारे जो Night lamp है इसे कुछ नहीं हुआ है। जैसे कि आप देख सकते हो जैसे पहले था वैसे का वैसे ही है। इसके लिए मैंने आपको पहले ही कहा था कि अगर आप टिश्यू पेपर का लेयर लगा रहे हो तो वो ज़्यादा लगाना, कम लगाओगे तो बलून फोड़ते ही ये बिल्कुल छोटा सा हो जाएगा।
उसके बाद उसको और थोड़ा सुंदर बनाने के लिए मैंने उसमें लेस लगाया है और फाइनल लुक ये आपके सामने है। उसके अंदर लाइट इंसर्ट करने के बाद ये कुछ Night lamp का लुक है। आप कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको Night lamp कैसा लगा और इजी है कि नहीं ये भी बताना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। Thank you.